नमस्कार दोस्तों, आज हम एक महत्वपूर्ण अदालत के फैसले पर चर्चा करेंगे जिसमें एक आरोपी द्वारा बार-बार दी गई याचिकाओं को खारिज करते हुए सुप्रीम कोर्ट ने एक कड़ा संदेश दिया। आइए जानते हैं इस मामले में कोर्ट ने क्या कहा और क्यों इसे भारतीय न्याय प्रणाली के लिए एक महत्वपूर्ण निर्णय माना जा रहा है। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पहली बार चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए और कमेंट करना तो मत भूलिएगा। अगर कोई क्वेरी हो तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं या हमारे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पे भी हमसे डायरेक्ट कांटेक्ट कर सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं। जो ये मामला है तमिलनाडु के एक धर्मपुरी जिले का है, जहां 24 नवंबर 2009 को एक गंभीर घटना घटी। जो शिकायतकर्ता, जो कि ए I D M K के एक नेता हैं, कुछ लोगों ने उन पे हमला किया। इस हमले में इस व्यक्ति की जो है मौत हो गई। मामला पुलिस में दर्ज किया गया और इस एफआईआर में 9 आरोपियों को नामित किया गया, जिनमें से एक जो था जिसके ऊपर एक बास्कर, जो कि वीडियो का मुख्य पात्र भी था। फैसले के जो मुख्य बिंदु उस पर हम लोग चलिए चर्चा करते हैं। जांच अधिकारी ने सभी आरोपियों के खिलाफ पर्याप्त सबूत इकट्ठे किए और मामला सत्र न्यायालय में चला गया और बास्कर ने खुद मामले से बरी करने के लिए कई याचिकाएं दायर की, लेकिन सभी को खारिज कर दिया गया। जो यह व्यक्ति ने बार-बार फिर से अदालत में याचिका दायर की, जिसमें कहा गया कि वह घटना स्थल पर मौजूद नहीं था, इस आधार पर आरोपों को बदलने की मांग की। यह याचिका भी सत्र न्यायालय द्वारा खारिज कर दी गई। इस व्यक्ति ने इस फैसले को मद्रास हाई कोर्ट में चुनौती दी, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले में हस्तक्षेप करते हुए हाई कोर्ट को फैसले को पलट दिया। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि यह याचिका कानून का दुरुपयोग है और सत्र न्यायालय के आदेश को बहाल कर दिया। सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले में इस व्यक्ति पर पचास हजार का जुर्माना भी लगाया और निर्देश दिया कि ट्रायल कोर्ट को जल्द से जल्द पूरा किया जाए और जो ट्रायल है वो कंप्लीट कर दिया जाए और उसको जल्द से जल्द पूरा करने का भी निर्देश था। कोर्ट ने यह भी साफ कहा, अगर किसी भी आरोपी ने ट्रायल में सहयोग नहीं किया तो उसकी जमानत भी रद्द की जा सकती है। दोस्तों, इस फैसले से यह साफ हुआ कि हमारे न्यायालय में कानूनी प्रक्रियाओं का दुरुपयोग करने वाले आरोपियों पर कड़ी नजर रखते हैं। ऐसे मामलों में कोर्ट का एक सख्त रुख न्याय व्यवस्था में लोगों को विश्वास बनाए रखने के लिए आवश्यक है। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करें, शेयर करें और ऐसे ही कानूनी मामलों की जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तब तक के लिए धन्यवाद।